अब ये वाली रेसिपी तो सब लोग बना सकते हैं बहुत आसानी से, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही इजी है, बिगनर्स के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इजी है, इसे बहुत आसानी से बनाया जा सकता है। हे गाइस, cook amazing में आप सभी का स्वागत है। आज cook amazing की किचन में बन रहा है sahi tukda, शाही टोस्ट, आप जो भी बोलते हैं वो बन रहा है, बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके लिए आपको एक रबड़ी तैयार करनी है। तो इसके लिए मैंने दूध लिया है, लगभग एक लीटर है, उससे थोड़ा सा दूध मैंने बचा लिया है, एक बाउल जितना, और बाकी के दूध को मैं बॉईल करूँगी। और यहाँ साइड में दूध बॉईल होता रहेगा, तब तक हम एक मिक्स तैयार कर लेते हैं, जिसमें मैंने एक बड़ा चम्मच जितना ये लिया है custard powder. अगर आपके पास custard powder नहीं है तो आप दूध की क्वांटिटी को ज़्यादा लीजिए और इसको ऐसे ही थिक कर लीजिए, जैसे रबड़ी बनाते हैं वैसे ही चलाते चलाते थिक कर लीजिए। अगर custard powder है तो ये काम थोड़ा आसान हो जाता है और जल्दी हो जाता है। तो एक बड़ा चम्मच custard powder को लिया है, उसको दूध में डाल के एक पतली सी स्लरी बना लेना है आपको। और जब दूध अच्छे से बॉयल होने लगे उसमें आपको थोड़ा-थोड़ा करके पोर करते जाना है और चलाते जाना है, लगातार चलाना है। और थोड़ा सा ये थिक हो जाए फाइव मिनट बाद इसमें डालना है आपको dry fruits. जो भी dry fruits हैं छोटे टुकड़ों में कट करके आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर केवल काजू और चिरौंजी डाली है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं डाला है, बादाम आदाम नहीं डाली है, आप चाहो तो डाल सकते हैं। और साथ में डाला है आधा चम्मच जितना इलायची का पाउडर, और फ्लेवर आ जाए अच्छा सा इसलिए। और थोड़ा सा शुगर डालेंगे, एक डेढ़ चम्मच जितना, बस इससे ज़्यादा शुगर नहीं डालनी है आपको, क्योंकि sahi tukda पहले ही बहुत मीठा होता है चाशनी के साथ, इसलिए आपको प्लेन रबड़ी रखनी है। और साथ में थोड़ा सा हम डालेंगे एक से दो चम्मच जितना desiccated coconut, अगर है तो डाल दीजिए, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और इसको आपको गाढ़ा करना है जब तक ये रबड़ी कंसिस्टेंसी में नहीं आता तब तक। तो इसको साइड में रख देते हैं, साइड वाली गैस पे, और इस पे बना लेते हैं चाशनी। तो एक पैन लिया है जिसमें डाला है एक बाउल भर के चीनी, एक कप बोल सकते हैं, उतना ही पानी डालना है आपको। पानी डालने के बाद आपको इसको चलाते हुए पकाना है तब तक जब तक ये शुगर मेल्ट नहीं होती है। जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाए उसके बाद आपको पाँच से सात मिनट और हाई फ्लेम पर कुक करना है इसको, क्योंकि हमें चाशनी बहुत ज़्यादा थिक नहीं करनी है, एक तार की चाशनी जो बनती है उस तरह की बनानी है। आप चेक करके देखिए, चिपचिपी हो थोड़ी सी, थोड़ा सा तार जैसा बन रहा हो। ऐसे फिंगर पे ऐसे करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा। अभी थोड़ा सा कम है तो मैं, ये देखिए अभी कम है थोड़ा सा, मैंने पाँच मिनट और पकाया। इसके बाद ये बिल्कुल तैयार है, गैस बंद कर दी। लगभग चाशनी को बनाने में दस मिनट के अप्रॉक्स लग जाते हैं और चाशनी को किसी बाउल में निकाल के आपको ठंडा कर लेना है और रबड़ी को भी ठंडा कर लेना है। तो मैंने इसको बाउल में निकाला है। इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं, लेकिन रूम टेम्परेचर पर आ जाए उसके बाद फ्रिज में रखिएगा। तो रबड़ी भी यहाँ पर बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए, इतनी थिक चाहिए आपको, क्योंकि इससे ज़्यादा थिक करेंगे तो आप ठंडा होने के बाद बहुत थिक हो जाएगी, इसलिए इतनी थिक लेनी है आपको। और किसी बर्तन में निकाल के इसको रूम टेम्परेचर पर लाइए, उसके बाद इसको निकाल कर फ्रिज में रख दीजिए, बिल्कुल चिल्ड कर लीजिए। और साथ में अब हम लेते हैं ब्रेड्स, पाँच स्लाइस लिए हैं मैंने ब्रेड के, और इसको इस तरह से ट्रायंगल में कट कर लेना है। आप बड़ा पीस चाहते हैं तो दो पीस कीजिए एक ब्रेड के, और थोड़ा छोटा चाहते हैं तो चार पीस कीजिए। तो इस तरह से मैंने चार पीस में कट किया है, ट्रायंगल बनाया है। आप चाहो तो चौकोर भी कर सकते हैं और रेक्टेंगल रखना चाहते हैं तो रेक्टेंगल रख सकते हैं। शेप आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और मैंने सारी ब्रेड को इसी तरह से ट्रायंगल में कट करके ले लिया है। अब हम करेंगे घी को गर्म। तो मैंने घी लिया है एक कढ़ाई में और इसको अच्छे से गर्म करना है। जब ये हल्का सा धुआँ जैसा निकलने लगे तब ये अच्छे से गर्म होगा। ये बहुत अच्छे से गर्म हो गया। फटाफट आपको ब्रेड डालते जाना है और पलटते जाना है। फ्यू मिनट्स में ये बहुत अच्छे से सिक कर सारी की सारी रेडी हो जाएंगी। मुश्किल से इसको सेकने में दो से तीन मिनट लगते हैं। और इनको आपको निकालना है किसी भी छन्नी में, स्टेनर में या कोई किसी जाली वाले बर्तन में निकालना है, जिससे क्या है एक्स्ट्रा घी जो है वो आपका निकल जाए। तो मैं सारे फटाफट से सेक के मैंने इस स्टेनर में निकाल लिया है। और घी जो है वो बाउल में, नीचे बाउल रखा है उस पर एक इकट्ठा हो जाएगा। तो ये तैयार है सब कुछ। तो अब हम बनाते हैं sahi tukda. चाशनी भी ठंडी हो गई है, तो चाशनी में एक एक करके इसको डालना है और फटाफट से इसको निकालना है। तो इसको भी आपको निकालना है स्टेनर में ही। तो मैं इस स्टेनर को खाली कर लेती हूँ, इसको प्लेट में ट्रांसफ़र करके इसी में मैं सारे sahi tukda चाशनी से निकाल कर रखूँगी, क्योंकि चाशनी भी भरी रहेगी इसमें, चाशनी को भी तो निकलना है, इसलिए एक्स्ट्रा चाशनी जो है वो निकल जाएगी। आप इस तरह से रखते जाइए।
आप इस तरह से ब्रेड को सेक कर भी रख सकते हैं, जब आपको चाहिए है तब हल्की सी चाशनी को बिल्कुल लुक वॉर्म भी नहीं कह सकते, फ्रिज से रख निकाल कर रूम टेम्परेचर पर लाना है, उसके बाद आपको डिप करनी है और रबड़ी के साथ सर्व करनी है। तो अब आया सर्विंग टाइम। तो एक प्लेट में आपको पहले नीचे एक लेयर लगा लेनी है रबड़ी की। तो रबड़ी यहाँ पर मीठी एक चम्मच शुगर से मीठी है बस, और बहुत ज़्यादा मीठी नहीं है। अगर आप चाहते हैं मीठा करना इसको तो आप चाशनी एक दो चम्मच जितना मीठा चाहते हैं तो चाशनी ऐड कर दीजिए। और इसी के ऊपर आपको रख देना है sahi tukda जो आपने चाशनी से निकाल कर रखे हैं, वो रख के ऊपर से फिर से हम पोर करेंगे रबड़ी को। इसे क्या है, फ्लेवर थोड़ा सा रबड़ी रहता है और थोड़ा सा क्रंची भी रहता है, थोड़ा सा सॉफ्ट अंदर तक रबड़ी जाती है, थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और क्रंची भी रहता है, बहुत टेस्टी लगता है। इसको मैं गार्निश कर रही हूँ पिस्ता और बादाम की कतरन से। आप रोज़ पेटल भी यूज़ कर सकते हैं गार्निशिंग में, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में भी और टेस्ट तो है ही अच्छा। चलिए तो ये बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।